लीजिए, आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही टेस्टी और चटपटी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाना तो इतना आसान है ना कि आप जब इसे बनाने जाएंगे ना तो आपका मन करेगा कि हर दिन मैं इसे घर में बना करके ही तैयार करूँ। बाहर से आप बिल्कुल खाना छोड़ देंगे इस रेसिपी को। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। आप लोगों को भी अगर मेरी आज की रेसिपी और मेरी मेहनत अच्छी लगेगी तो मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा। मैं यहाँ पे ले ली हूँ soya chaap stick. तो soya chaap stick घर में कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है। लिंक भी मैं दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप एक बार वहां से जाकर चेक ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही आसान है soya chaap stick घर में बनाना। तो चलिए आज मैं इसी soya chaap से एक रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो इसे मैं chaap को फ्रिज से निकाल करके और फिर मैं इसे गर्म पानी में डाल देती दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद पानी से निकाल करके हमें इसे ठंडे पानी में वॉश करके और फिर इसे कट कर लेना है। फिर इसमें जाएगा थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और नमक। फिर यहाँ पे मैं रेड चिली पाउडर डाल दी हूँ। फिर हमें यहाँ पे डाल लेना है, अगर आपके पास पनीर टिक्का मसाला हो तो वो ज़रूर डालिएगा। तो मैं यहाँ पे पनीर टिक्का मसाला का इस्तेमाल की हूँ। अगर आपके पास पनीर टिक्का मसाला ना हो तो कोई बात नहीं है, आप किचन किंग मसाले में से हाफ टी स्पून डाल दीजिएगा। एक बार इसे आप टॉस कर लीजिएगा, देखिए कुछ इस तरह से। तो चलिए अब मैं इसे टॉस कर ली हूँ। फिलहाल के लिए हमें कुछ नहीं करना है, इसे अब साइड में रख देना है। बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनेगी फ्रेंड्स, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा और बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का। आप भी घर में अपने बना करके तैयार कर सकते हैं afgani soya chaap. तो चलिए अब एक पैन को हमें गैस पे रख लेना है गर्म होने के लिए। एक चम्मच मैंने तेल और एक चम्मच बटर का इस्तेमाल किया है। इस रेसिपी को आप जब भी बनाएंगे ना तो बटर या घी का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे डाल देना है soya chaap को। तो चलिए अब मैं इसे डाल दी हूँ और इसे मीडियम फ्लेम पे हमें भून लेना है। कलर ब्राउन होने तक हमें इसे भूनना है। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन करके तैयार होता है। तो मस्ट ट्राई रेसिपी है फ्रेंड्स। इस रेसिपी को तो ज़रूर ही ट्राई कीजिएगा, क्योंकि स्टिक बनाने का तरीका भी मैंने अपलोड कर रखा है अपने चैनल पे। तो आप लोग एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के ज़रूर चेक कीजिएगा। चलिए अब मैं ये भून चुकी हूँ, देखिए गोल्डन भी हो चुका है कलर इसका, गोल्डन देख रहे हैं ना। बस अब इसी स्टेज पे मैं इसे एक बाउल में या प्लेट में निकाल करके साइड में रख दूंगी। तो चलिए मैं इसे एक प्लेट में निकाल ली हूँ। अब मैं इसे फ़िलहाल के लिए साइड में रख दे रही हूँ। तो इसे हमें साइड में रखना है, नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो एक मैंने यहाँ पे ग्राइंडिंग जार लिया है, आधा कप मैं यहाँ पे बिल्कुल ताज़ा दही का इस्तेमाल की हूँ। फिर मैं यहाँ पे दो से तीन चम्मच काजू का इस्तेमाल कर रही हूँ। काजू की जगह पे आप चाहें तो मूंगफली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और दही की जगह पे आप मलाई भी ले सकते हैं।
उसके बाद हमें यहाँ पे थोड़े से कटे हुए धनिया के पत्ते डालने हैं। तो मैं आज धनिया के पत्ते के साथ afgani soya chaap बनाकर तैयार करूँगी फ्रेंड्स। तो चलिए मैं इसे ग्राइंड कर ले रही हूँ। तो बिना पानी का हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। तो देखिए मैं इसे ग्राइंड करके ले आई हूँ। आप इसे ग्राइंड करते समय चाहें तो एक दो हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बिल्कुल स्मूथ सा हमें इसका पेस्ट बना लेना है। चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। अब हमें फिर से गैस पे एक पैन को रख लेना है गर्म होने। गैस को ऑन कर लिया है। एक चम्मच तेल और एक चम्मच बटर हमें फिर से यहाँ पे ऐड करना है। हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे ज़ीरा डाल ली हूँ। जैसे ही ज़ीरा क्रैकल हो जाएंगे तो कुछ खड़े मसाले हमें ऐड करने हैं, जैसे कि तेज पत्ता, फिर मैंने यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा और थोड़े से लौंग और इलायची ले लिए हैं, हरी वाली, ब्लैक कार्डेमम, ग्रीन कार्डेमम आप कोई सी भी डाल सकते हैं। और ये सभी चीज़ जले ना, उसके बाद हमें गैस को ऑफ कर देना है और सौते हो जाएंगे ना, उसके बाद हमें यहाँ पे ग्राइंड किए हुए दही वाले मिक्सचर को डाल देना है। गैस को बंद करके ही दही वाले मिक्सचर को डालिएगा, नहीं तो फटने का डर रहता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे गैस को ऑफ कर दिया है। उसके बाद मैं इसे अच्छी तरह से पहले मिक्स कर ले रही हूँ, फिर हमें गैस को ऑन कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पे डाल देना है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधा छोटे चम्मच। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं मिर्च पाउडर को। उसके बाद ये जैसे ही एक से दो सेकंड के लिए भुनना है, फिर हमें यहाँ पे दो चम्मच फ्रेश फ्रेश दूध की मलाई डाल लेनी है। तो मैं यहाँ पे दूध की मलाई डाल ली हूँ और इसे मैं अच्छी तरह से पहले इन सभी चीज़ों के साथ मिक्स कर ले रही हूँ। फिर यहाँ पे जाएगा स्वाद अनुसार नमक और उसके बाद मैं यहाँ पे फिर से पनीर टिक्का मसाला डाल रही हूँ। आप यहाँ पे किचन किंग मसाले का इस्तेमाल कर सकते हैं। मसाले आप अपने हिसाब से कोई सा भी डाल सकते हैं, चाहे तो धनिया पाउडर वगैरह का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इस बेलीफ को मैं साइड में रख देती हूँ, बेलीफ का अब कोई काम नहीं है। उसके बाद हमें फ्राई करके जो लिया था ना, भून करके हमने soya chaap को, उसे इसी में डालना है और फ्लेम को मीडियम रखते हुए अच्छी तरह से हमें मिक्स कर देना है, एक दूसरे में कोट कर देना है। और दो से तीन चम्मच यहाँ पे मैं पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर लाइट हैंड से हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो बहुत ही आसान तरीका है, घर में ही आप लोग तैयार कर सकते हैं afgani soya chaap. तो खाने में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, मार्केट वगैरह से कई गुना ज़्यादा ये स्वादिष्ट आपके घर में ही बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए अब गैस को ऑफ कर लेना है। बिना कोई ताम झाम की ये Recipe बनती है, बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, तो ज़रूर बना करके देखिएगा। थोड़े से कटे हुए धनिया के पत्ते मैं डाल दी हूँ। अब मैं इसे फटाफट से सर्व कर ले रही हूँ। तो दोस्तों बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आप लोगों को मेरी आज की Recipe कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा होगा, मेरे ये soya chaap की Recipe पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस Recipe को फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए फिर से एक आसान नई और टेस्टी Recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में आप लोग के साथ मिलूंगी फ्रेंड्स। तो इसी तरह आप लोग अपना सपोर्ट मुझे देते रहिएगा। चलिए तब तक के लिए बाय।